हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल आप सबका? उम्मीद है बिल्कुल बढ़िया, शानदार और जबरदस्त होगा। सभी प्यारे बच्चों को नमस्ते और राधे राधे। तो बच्चा लोग, CBSE ने अभी एक लेटेस्ट सर्कुलर इशू किया है जिसमें उन्होंने साल 2024-25 में होने वाले एग्जामिनेशन के लिए जो पैटर्न होता है उसको अपडेट कर दिया है। आप चाहे क्लास 11th के स्टूडेंट हो तो आपके स्कूल एग्जामिनेशन के लिए, अगर आप क्लास 12th के स्टूडेंट हैं तो आपके board examination के लिए, तो जो नेक्स्ट ईयर आपको एग्जाम देने हैं उसका पैटर्न चेंज हो चुका है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है because पूरे साल में जो तैयारी करनी है वो किस एग्जामिनेशन पैटर्न के अकॉर्डिंग करनी है, ये अगर स्टार्टिंग में नहीं पता चलेगा तो आप लोगों को तैयारी में डायरेक्शनलेस फील होगी। तो अभी से ही ये अपडेट आपको CBSE ने इशू कर दिया है और इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा कि क्या चेंज हुए हैं और उसके लिए आपको कैसे तैयारी करनी है। तो CBSE ने सर्कुलर इशू करा है, CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अवेलेबल है और ये जो चेंजेस है वो नाइन, टेंथ और इलेवन, ट्वेल्थ सबके लिए एप्लीकेबल है। बट अभी हम लोग बात करेंगे सिर्फ class 11 की, तो इसको थोड़ा सा मैं जूम आउट कर देता हूं ताकि आप लोगों को बेटर क्लैरिटी मिल सके। तो बच्चा लोग, यहां पर क्लास 11th एंड 12th के लिए जो चेंजेस हैं वो चेंजेस क्या क्या हैं एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले बेटा जो चेंज आए हैं हमारे पास वो आया है हमारे लिए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। तो उसको चाहे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बोलो या कॉम्पिटेंसी फोकस क्वेश्चन बोलो, बात एक ही है। तो क्या चेंज आए हैं भाई? अभी तक जो एग्जाम होते थे, मतलब अगर हम बात करें लास्ट एकेडमिक ईयर 2023-24 की, तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की वेटेज होती थी 40%। अब कई बच्चों को ये डाउट होता है कि सर ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होते क्या हैं? तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन वो क्वेश्चन होते हैं जिसमें जो डायरेक्ट आपके पास इंफॉर्मेशन या फैक्ट्स हैं उसके बियॉन्ड अगर कोई चीज आती है उसमें, तो तभी आपने सुना होगा कि आपके जो सीनियर्स हैं वो ये बोलते हैं कि भैया अब एग्जाम जो है वो थोड़ा सा ट्रिकी आ रहा है, केस बेस्ड स्टडी वाले क्वेश्चन ना डायरेक्ट नहीं आ रहे, ट्रिकी आ रहे हैं। एमसीक्यूज भी ना कुछ तो डायरेक्ट आते हैं बट कुछ तो बहुत ट्रिकी आते हैं, सोचना पड़ता है। तो ये वाले क्वेश्चन बेटा कॉम्पिटेंसी फोकस क्वेश्चन बोल लीजिए या कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर कवर होते हैं। तो CBSE ने इसकी वेटेज बढ़ा दी है पूरे 10%। तो पहले 40% वेटेज होती थी भाई, अगर हमारा 80 मार्क्स का थ्योरी पेपर है तो उसमें से 40% वेटेज यानी कि आपके 32 मार्क्स कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की वेटेज रखते थे, बट अब वो बढ़ के 50% हो गया है भाई। तो यानी कि टोटल 80 में से 40 मार्क्स के क्वेश्चन अब आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे। घबराने की जरूरत नहीं है, ये बहुत इजी वाला लेवल हो जाता है अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से आता है तो। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम बस डायरेक्ट फॉर्मूला या कोई इंफॉर्मेशन या कॉन्सेप्ट रट के चले जाएं और उसके बेस पर हमारे को क्वेश्चन मिले, तो अब CBSE ने ऐसे क्वेश्चन की वेटेज क्या कर दी है, कम कर दी है, क्योंकि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन उन्होंने बढ़ा दिए हैं।
फिर जो सिलेक्ट रिस्पॉन्स क्वेश्चन जो एमसीक्यू फॉर्मेट में होते हैं, ठीक है, यहाँ पर जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है वो एमसीक्यू में, केस बेस्ड में, सोर्स बेस्ड इंटीग्रेशन क्वेश्चन, मतलब हर एक वेटेज में जो क्वेश्चन आ रहा है उसके अंदर मिक्स होते हैं, ठीक है। ऐसा अलग से नहीं होता कि सिर्फ एमसीक्यू में ही कॉम्पिटेंसी लगेगी या फिर सिर्फ case case based study question में ही कॉम्पिटेंसी लगेगी। हर टाइप के क्वेश्चन में, हर वेराइटी ऑफ क्वेश्चन में आपके पास कॉम्पिटेंसी के क्वेश्चंस इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो अब उनकी वेटेज बढ़ गई है। हाँ, बट जो एमसीक्यू थे सिर्फ वो 20% वेटेज पहले थी, वही वेटेज अब अभी रहेगी उसकी, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ। बट जो कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स टाइप क्वेश्चन है, अब बच्चा पूछेगा सर ये कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स टाइप क्वेश्चन कौन से होते हैं? तो ये वो क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपका analytical thinking, critical thinking, problem solving का लेवल थोड़ा ज्यादा होता है। तो CBSE ने ये एक खुशखबरी है कि CBSE ने जो इसकी वेटेज पहले 40% रखी थी वो अब कम करके 30% कर दी है। मतलब जो पहले 32 नंबर के आप बोल सकते हैं थोड़े बढ़िया लेवल के धांसू क्वेश्चन आते थे CBSE में, अब उनकी वेटेज 24 मार्क्स की हो जाएगी। अब अगेन ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो जनरली आपको सब्जेक्टिव फॉर्म में ज्यादा मिलते हैं। तभी आप देख सकते हैं CBSE ने स्पेशली मेंशन करा है कि जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, मतलब आपके 2 मार्कर, 3 मार्कर, 5 मार्कर, ठीक है। यहां पर केस स्टडी मेंशन नहीं है, यहां पर एमसीक्यू मेंशन नहीं है। तो यहां पर जो आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उनके जो क्रिटिकल और एनालिटिकल थिंकिंग वाला पार्ट है, जो थोड़ा सा कई बार क्वेश्चंस को कॉम्प्लिकेटेड कर देता है, वो थोड़ा सा रिड्यूस हो गया। तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है। तो अब हमारे को कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन पर ज्यादा फोकस करना है और क्रिटिकल एनालिटिकल वाले क्वेश्चंस छोड़ने नहीं है, प्रैक्टिस करनी है, बट उनका जो लेवल है वो हमारे को हमेशा इस तरह से रखना है कि कॉम्पिटेंसी वाली प्रैक्टिस हमारे पास ज्यादा रहे और एमसीक्यू के अंदर तो कोई चेंज है नहीं। तो बेटा ये अपडेट आप लोगों के लिए बहुत जरूरी थी, क्योंकि अब आपको अपने आने वाले कमिंग जो करिकुलम को फॉलो करना है उसको इस तरह से तैयार करवाना है कि भाई आपके पास ये जो पैटर्न में अपडेट आया है उसमें कोई दिक्कत ना आए। आप लोग एग्जाम में हमेशा की तरह फोड़ कर आए, मचा कर आए। और हमारी Commerce Wallah की टीम आपको पता है हर बार जो भी चैलेंजेस होते हैं, जो भी चेंजेस होते हैं, उनके लिए पहले से ही अपडेट रहते हैं। तो हमने तो अपनी तैयारी कर ली है, हमने तो अपने पढ़ाने के जो तरीके हैं वो इस हिसाब से डिजाइन कर लिए हैं कि इन चीजें को हम इजीली बच्चों तक पहुंचा सके और उनको तैयार करा सके। अब बारी आपकी है, तो मिलते हैं हम अपनी क्लासेस में। अपना ध्यान रखिएगा, टेक केयर एंड नमस्ते, राधे राधे बच्चा लोग।